मूवी के स्टार्ट में आठ साल के बच्चे को दिखाया जाता है इस बच्चे का नाम डैवड होता है तो बहुत डरा हुआ था डैवड को कोई चीज परिशान करती रहती थी इसलिए वो हार टाइम डरा हुआ रहता है इस वज़ा से डैवड के पेरिंट्स भी काफी परिशान थे इन्होंने गर में दो लोगों को बलाया हुआ था जो मैजिक का तोड जानते थे उनके साथ चर्च का फादर भी था डैवड की बहन है डैवड के गार डैवड का फ्रेंड भी आया हुआ था जोहान डैवड को रूम में सलाने के लिए लेके जाता है डैवड को ऐसा फील होता है कि जैसे कोई इसके रूम का डूर खोल रहा है ये वाश रूम में चुप जाता है वाश रूम में इसे बहुत सारे हाथ नज़र आते है साथ में टब में खून निकलने लगता है ये चीखता चलाता है इसकी फैमिली इसकी आवास सुनकर आती है डैवट बहुत घुसे में था वो खुद पर काबू नहीं रख पाता और अपने फादर की टांग में चाकू मार देता है मैजिक तोडने वाला मेल डैवट को उठा का नीचे की तरफ लाता है ये साथ साथ में अपने नेल दिवार पर मार रहा था ये लोग डैवट को टेबल पर लड़ा देते हैं और गोड़ फादर डैवट के उपर स्पेल परना शुरू कर देते हैं ये डैवट को कंट्रोल करने काफी कोशिश करते हैं वही डैवट के मूँ से जाक निकलने लगी थी डैवट खुद को इन लोगों से छुडा लेता है बहुत बड़ा तुफान आता है सारी चीज़ें टूडने लगी थी मैजिक तोडने वाले मेल ने डैवट को मदबूती से पकड़ा हुआ था पर इसकी बोटी खुद ही मूव कर रही थी जोहान इसे कहता है कि तुम जो कोई भी हो इस बच्चे को छोट कर मेरे अंदर आ जाओ जोहान के कहने से डैवट की आंकें सही होने लगती है डैवट के अंदर जो भी सूल थी अब वो जोहान की बोटी में चली जाती है जिससे इसकी कंडिशन खराब होने लगी थी डैवट मैजिक तोडने वाली मेल पर अटेक कर देता है फिर इसे होस्पिटल लाया जाता है बॉक्टर इसकी वाइव को बताते हैं इसे अटैक हुआ था जोहान की करडिशन में टॉर्मल हो चुकी थी वो डैबी के साथ काम कर रहा था जोहान जब गर आता है इसे दिवार में एक होल दिखाई देता है जब ही इस होल के अंदर दिखता है इसे गोस्ट दिखाई दे रहा था वो गोस्ट इस पर हमला करता है क्योंके सच में वो असोल डैवट को छोड़ कर जोहान में आ चुकी थी जोहान अपनी कार लेकर जाने वाला था इसे रोग लिया जाता है अब हास्पिरल में मैजिक तोड़ने वाले मेल को जब होश आता है और बताता है क्यों सोल डैवट को छोड़ कर जोहान में आ चुकी है वो अपनी वाइब से कहता है कि इनको अकाल करके बताओ क्यों सोल बहुत खतरनाक है और सब इस से बच कर रहें मगर डैवी काल रसीव नहीं करती तूंकि वो फुल म्यूजिक में डांस कर रही थी इदर जोहान की कंडिशन में ठीक नहीं होती ये खुद के कंट्रोल में नहीं रहता मैजिक तोड़ने वाली फीमेल पुलिस को काल करती है और बताती है कि आप डैवट के कर जाएं और इदर डैवी जिस बंदे के साथ डांस कर रही थी वो गोस्ट में चेंज हो जाता है क्योंकि उस इनसान की शकल ड्रोनी बन चुकी थी डैवी उसे देख कर चलाती है ये जहान को अपने साथ लेकर बागती है मगर जहान चाको मार कर गोस्ट को मार देता है इसके कबरों पर खूल लगा हुआ था इतने में पुलिस वाला जहान से कहता है कि तुम मेरे साथ चलो अब ये कपल जो मैजिक तोडने आया था वो जहान को कहता है कि तुम बाइबल पड़ो ये देखना चाते है कि तुम्हारे अंदर कोई सोल है के नहीं वही जहान की लॉयर भी पहुंच जाती है मैजिक तोडने वाला मेल कहता है कि जहान ने गोस्ट को नहीं मारा बलकि इसके अंदर के सोल ने उसे मारा है लेकिन लॉयर इसकी बात पर जिकीन नहीं करती ये लॉयर को कहता है कि रात को गर में आना मैं आपको वो सोल दिखाऊंगा सुबा लॉयर कॉर्ट में आती है क्योंकि इसे जिकीन आ गया था कि ये सब सोल ने किया है वो कोट में बिताती है कि कतल सोन ने किया है वगर जज की नहीं करता इसे कैद की सजा हो गई थी ये कपल कहता है कि हम जहान को बेकसूर थाबत करके रहेंगे अब ये कपल उस दिन की रिकॉर्डिंग सुनते है और उस जगा पर जाते हैं जहां डैवट पहली मतबा डरा था क्योंकि इसको यहां पर गोस्ट दिखाए दिया था इस रूम में वाटर बैट था डैवट इस बैट पर जम्प लगा रहा था कि अचानक से इस बैट में से किसी का हाथ निकलता है उसने डैवट के हाथ को पकल दिया था फिर यह कपल डैवट की मदर को बताता है यह किसी गोस्ट ने किया है यह भी निचे की तरफ जाते हैं तो वहां बहुत सारे चुहे थे और वहां पर अजीब तरह का सकल बना हुआ था यह सकल की फोटो साब को दिखाते हैं और साब कहते हैं कि ऐसा सकल हमने पहले कभी नहीं देखा ज़च का फादर भी यही बताता है और कहता है कि इस सकल को किसी और गोड फादर को दिखाओ जो मुझसे सीनिर हो जब ये कपल किसी दूसरे फादर के पास चाते है वो ये फोटो देखकर इन्हें बताता है कि मैंने ऐसा स्कल्ड देखा है मगर वो इससे मुक्सिफ था फिर ये कपल एक डिटक्टिव आदमी से मिलते हैं जो इन्हें बताता है कि मैंने भी ऐसी सकल देखी है क्योंकि ऐसा केसी पहले भी हुआ था ये लेड़ी इपने साथ चाकू भी लेकर आई थी जिस चाकू से मारा गया था डिड़क्टिव इन्हें बताता है उस केस में दो लड़कियां थी फिर ये कपल डिड़क्टिव के साथ उस जगा पर पहुँच जाते हैं जहां ये सब कुछ हुआ था ये लेड़ी मैजिक करके पास्ट में जाती है तो इसे पता चलता है ये दोनो लड़कियां फ्रेंड थी एक फ्रेंड ने दूसरी फ्रेंड को मार दिया था त्यूंकि इसके अंदर सोल आ गई थी जिस फ्रेंड में मारा था वैसे ही ये लेड़ी बेहेव कर रही थी अभी लेड़ी बाग रही थी ये बागते हुए किनारे तक पहुँच जाती है क्योंकि नीचे पानी था तीचे में कोई हाथ आता है इसे अपनी तरफ खैजने लगता है लेकिन इतनी देर में इसका हस्बंट आकर इसे बचा लेता है अब ये होश में आ जाती है ये अपने हस्बंट को बताती है कि जिस लड़की की लाश नहीं मिल रही थी इस लड़की की लाश रिवर में है ये इस लड़की की लाश को नकालकर इसे होस्पिरल लेकर जाते है जब लेड़ी इस लड़की का हाथ पकड़ती है तो इसे पता चल जाता है कि इसके साथ क्या हुआ था अग मैजिक तोडने वाली फीमिल उस गार में जाती है जो बहुत खोफनाक होती है तो वहाँ इसे बलैक मैजिका सेटप दिखाई देता है वहाँ पर डाइन होती है ये फीमिल उस डाइन का फेस देख लेती है और इससे पूँचती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो तुम यहाँ पर क्या कर रही हो तब यह कोई ghost इस पर हमला करने के लिए आता है और इसका husband इसको हाथ छोड़ने को कहता है जो इसने लग़ी का पकड़ा हुआ था यह अपने magic खत्म कर देती है बहाँ से इनको एक बुक मिलती है जहां पर मैजिक तोड़ने के मेथड़ थे जो इसके जूनियर ने दी थी इस बुक में लिखा था कि कैसे बलैक मैजिक करते हैं जब यह बुक पढ़ता है इसको ख्याल आता है कि डाइन और गोस्ट इस पर हमला करने के लिए आ रहे हैं यह मेल चाकू से इन पर हमला करने लगता है इसका जूनियर इसका हाथ पकल लेता है क्योंकि यह सब करने को इसे सोल कह रही थी यह अपनी वाइफ को मार दे फीमेर गोड़ फादर से मिलती है वो इसको बच्चे की फोटो दिखाता है और बताता है कि यह मेरी बेटी विच है यह फादर इसे गार में लेकर आता है उस गार में विच भी थी जो ब्लैक मैजिक कर रही थी ये विच इस फादर की बेटी थी और विच अपने फादर को मारने आती है और इसके गदर पर चाकू रख देती है और भी इस लेडी के लिए अच्छा होका था क्योंकि वो टेबल इसके सामने था जिस पर वो ब्लैक मैजिक कर रही थी ये टेबल को नीचे किनाले की काफी कोशिश करती है मगर वो इतना बारी था नीचे नहीं गिरता इतनी देर में विच इस पर हमला करने के लिए आती है लेकिन इसे फील हो जाता है कि इसका हस्बेंट कहां पर है जो इसे बचाने के लिए आता है इसका हस्मेंट बेस्मेंट का दरवादा तोड़ देता है क्योंकि इसकी वाइफ मसीबत में थी इसे बाहर जाने का रासा नज़ा नहीं आता बलकि हर तरफ मिरर में अपना ही अक्स दिखाई देता है विच इस पर हमला करती है मगर वो विच को पत्थर मारकर यहां से बाग गई थी अब विच इसके हध्मulp के पास इसके वाइफ के रूप में जाती है अब यह आदमी विच के कंट्रॉल में था वो इसे कहती है कि अपनी वाइफ को मार दो यह अपनी वाइफ को मारने के लिये जाता है तो इसी अपना पास यात आ जाता है कि वो किस तरह अपनी वाइफ के साथ खुश था तो वो नॉर्मन हो जाता है अब ये मेल हथोड़ा लेकर इस टेबल को तोड़ने लगा था जिस पर वो विच बलैक मैजिक किया करती थी जिससे विच बहुत कमजोर होकर मर जाती है और जुहान भी सही हो जाता है क्योंके सोल इसकी बोड़ी से निकल चुकी थी और सारा मैजिक खतम हो जाता है जुहान को कोट 5 साल की सुदा सुना देती है डेबी परेशान थी और अभी भी सोल वाली बात पर यकीन नहीं करती जुहान को जेल होने के बावजूद भी डेबी इससे शादी कर लीती है सब केस खतम हो जाते हैं क्योंके सारी सोल खतम हो चुकी थी और बलैक मैजिक का असर भी खतम हो गया था यूँ मुवी केंट हो जाता है वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब कर दे बेल आइकोन को प्रेस कर दे ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है आपकी स्पोर्ट मारे चैनल के लिए बहुत एहम है